क्या आपकी स्किन में भी pigmentation है, स्पॉट्स हैं या अनइवन स्किन टोन है? अगर इसको आप भी रिड्यूस करना चाहते हैं तो डेफिनेटली कर सकते हैं। Yes you heard me right. लेकिन इसको किस तरह से करना है ये मैं आपको अच्छे से समझाऊंगी, इसलिए हमारी इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, जिससे कि आप भी इसे अपने लिए रिड्यूस कर पाएंगे। जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। Hi everyone, welcome to my channel. मैं हूं अंजना। I hope कि आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। देखिए, अगर आपकी स्किन में बहुत ही ज़्यादा pigmentation है, पहले आपको समझना पड़ेगा कि pigmentation के टाइप भी होते हैं, यानी कि अलग-अलग तरह की pigmentation होती है। एक होती है एपिडर्मल pigmentation, यानी कि वो आपकी स्किन की डीपर लेयर तक पहुंच चुकी है। अगर वो आपके डीपर लेयर पे पहुंच चुके हैं स्किन के, तो आपको ऐसे में या तो आप चाहे तो डर्मैट्स के पास जाके या डॉक्टर के पास जाके एक केमिकल पीलिंग करवा सकते हैं। लेकिन केमिकल पीलिंग जब भी आप करवाते हैं वो एक सेशन में नहीं होता है, आपको उसके लिए मिनिमम 10 से 12 सेशन लग जाते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि आपकी pigmentation आपकी स्किन की कितनी डीपर लेयर तक पहुंच चुकी है। दूसरी होती है डर्मल pigmentation, वो जो होती है वो आपकी स्किन की सेकेंड लेयर तक पहुंच चुकी होती है। इसमें अगर आप चाहें तो कुछ तरह के जो एसिड्स होते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। अब आप कहेंगे कि आपने तो कहा था कमर्शियल प्रोडक्ट्स को कम से कम अपने घर पे स्टोर करो और ज़्यादा से ज़्यादा DIYs करो, ज़्यादा से ज़्यादा नेचुरल ingredients अप्लाई करो। ये बात बिल्कुल सही है, आप जितने ज़्यादा नेचुरल ingredients अपने फेस पे लगाएंगे उतना ही सही आपके लिए रहेगा। लेकिन कभी-कभी आपको इन पे भी डिपेंड होना पड़ जाता है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपका जो फेस है वो किस तरह की कंडीशन में है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका जो फेस है उसकी डर्मल यानी कि उसकी सेकंड लेयर तक pigmentation पहुंच चुकी है, तो इसका मतलब आप इनमें से कुछ ऐसे एसिड्स हैं जो कि अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि नाइसिनामाइड, कोई अच्छा विटामिन सी सीरम अपने लिए लेके रख सकते हैं, और या फिर आप अप्लाई कर सकते हैं अल्फा आर्बुटिन। अगली होती है मिक्स्ड pigmentation. मिक्स्ड pigmentation यानी वो आपके स्किन के हर एक पोर्शन तक नहीं पहुंची है, यानी वो आपके स्किन की अलग-अलग जगह पे pigmentation बना रही है। थोड़ी बहुत आपके चीक्स के अराउंड हो सकती है, आपके माउथ के अराउंड हो सकती है, आपके फॉरहेड पे हो सकती है और आपके किसी भी अलग फेशियल स्किन पे वो हो सकती है, तो उसे कहा जाता है मिक्स्ड pigmentation. तो अगर आपकी स्किन में मिक्स्ड pigmentation है या फिर dark spots हैं या अनइवन स्किन टोन है और आपको एक क्लियर स्किन चाहिए, तो उसके लिए आप इसे डेफिनेटली यूज कर सकते हो, जो मैं आज आपको बताऊंगी। इसको अप्लाई करने से आपकी जो pigmentation होती है वो रिड्यूस हो जाती है। अगर आपकी pigmentation अराउंड माउथ है ना, तो आप एक बात ध्यान दीजिए कि आप जब भी सोते हैं तो आपका जो भी सलाइवा निकलता है ना, वो आपके पूरे माउथ के आसपास नहीं फैलना चाहिए। अगर आपका सलाइवा आपके माउथ के आसपास पहुंचेगा तो तब आपकी pigmentation वहां पे और बनने लगेगी। So be very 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 careful about that कि जब भी आप सोते हैं तो एक स्लीपिंग पोस्चर अपना सही मेंटेन करें। तो ये थोड़े बहुत और पॉइंटर्स मैं आपको साथ के साथ देती रहती हूँ, वो उतनी ही इंपॉर्टेंट होते हैं आपके लिए, इसलिए मैं बोलती हूँ कि सारी वीडियो को आप देखा करिए, जिससे कि जब आप पूरी बातों को समझ लेते हैं तो उसके बाद आप अपनी स्किन को सही में कैसे करना है सही, ये समझ जाते हो।
राइट। तो अब हम आपको बताने वाले हैं कि कौन से आपने तीन तरह की चीज़ें यूज़ करनी है, या फिर आप इसे कह सकते हैं कि थ्री स्टेप का pigmentation स्किन केयर रूटीन, जिसको अगर आप करते हैं तो आपकी स्किन से ये सारे के सारे जो डिपॉजिट्स होते हैं अलग-अलग जगह पे वो रिड्यूस होने लगेंगे। इसके लिए आपने सबसे पहले लेना है टमाटर, और टमाटर यानी कि जो टमेटो होता है उसमें होता है लाइकोपीन। अगर आप टमाटर अप्लाई करते हैं तो आपकी स्किन की जो मिक्स्ड pigmentation होती है या dark spots होते हैं वो रिड्यूस होने लगते हैं। आपने आधा टमाटर लेना है, उसके अंदर का जो रस होता है आप उसको निकाल दीजिए और इसमें अब आपने दो हिस्सों में इसको डिवाइड कर देना है। जो पहला हिस्सा है इसमें अब आप डालेंगे बेसन। जो बेसन है आप एक से डेढ़ चम्मच के अराउंड डाल सकते हैं और अच्छे से आप इसको मिला लीजिए। अगर आप बेसन नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें राइस फ्लोर भी डाल सकते हैं। जो भी रेशो है वो इतना मैटर नहीं करता है, आप अपने हिसाब से इसको डाल सकते हैं। अच्छे से आप इसको मिला लीजिए और अपने पूरे चेहरे पे लगाना चाहते हैं तो पूरे चेहरे पे भी लगा सकते हैं, नहीं तो बस आप अपने माउथ के आसपास भी लगा सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपकी pigmentation किस तरह की है। अगर माउथ के आसपास है तो माउथ के आसपास लगाएं, अगर पूरे चेहरे पे है तो पूरे चेहरे पे भी आप इसे अप्लाई करके रख सकते हो। अप्लाई करके आपने ऐसे ही रख देना है, जब तक ये 80% तक ना सूख जाए तब तक आप इसे लगे रहने दीजिए। उसके बाद आपने एक बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट सा एक क्लॉथ लेना है। जितना सॉफ्ट क्लॉथ होगा उतने ही ज़्यादा आपके जो चेहरे पे ये स्टोर हो जाती है ना pigmentation, वो कम होने लगेगी। तो उस क्लॉथ को आपने लेना है और उसे एक जो थोड़ा बहुत गुनगुना पानी होता है उससे आप ऐसे ही हटा दीजिए, ठीक है। गुनगुने पानी से आप इसे हटा दीजिए जिससे कि कोई भी रेजिड्यू आपके चेहरे पे नहीं रहेगा। और अगर आपकी स्किन पे रेजिड्यू नहीं रहेगा तो अगला स्टेप आप अच्छे से अपने लिए कर पाएंगे। अब अगले स्टेप में आपने क्या करना है, जो थोड़ा सा बाकी आपका टमाटर बचा हुआ है उसमें आप डालेंगे दही, ठीक है। जो दही होती है वो आपकी स्किन को अच्छे से क्लेंस कर देती है। जिस तरह से Cleansing आपकी मिल्क करता है वैसे ही Cleansing आपकी दही भी करती है। तो अच्छे से आप इसे मिला लेंगे, ठीक है। एक चम्मच या दो चम्मच के अराउंड आप इसमें दही डाल देंगे और उसके बाद आप इसे पूरे चेहरे पे लगाना चाहते हैं तो पूरे फेस पे लगा सकते हो, नहीं तो जहाँ पे आपकी pigmentation है, लेट सपोज आपकी pigmentation है अराउंड माउथ, तो आप अपने अराउंड माउथ इसको ज़्यादा लगाएंगे। अच्छे से आप इसे अप्लाई करके रख लेंगे और आपने इसको तब तक रखना है जब तक ये प्रॉपरली ड्राई ना हो जाए। जब तक ये 80% तक ड्राई नहीं हो जाता तब तक आप इसे ऐसे ही रखेंगे और उसके बाद कोई बहुत ही सॉफ्ट सा कॉटन लेके अपने उसको वाइप कर लेंगे जहाँ पे आपने अप्लाई किया है। अगर आपकी pigmentation अराउंड माउथ ज़्यादा है तो माउथ पे अप्लाई करें, रिमूव करें, और अगर आपने पूरे चेहरे पे इसे अप्लाई किया है तो पूरे चेहरे पे ही एक सॉफ्ट से कॉटन से इसको हटाएं। ऐसा करने से जो आपका जो भी आपने DIY face pack लगाया है वो अच्छे से रिमूव हो जाएगा और अगला स्टेप आप अपने लिए अच्छे से कर पाएंगे। अगले स्टेप में आपने सबसे पहले लेनी है एलोवेरा जेल। आप दो चम्मच एलोवेरा जेल डाल दीजिए, ठीक है। और आप हो सके तो कोई भी readymade aloe vera gel use करें, क्योंकि उसको अप्लाई करने से ना आपका फेस अच्छे से क्लीन होगा, ठीक है। तो आप एलोवेरा जेल लीजिए और इसमें आप डाल देंगे विटामिन ई की कैप्सूल। विटामिन ई की कैप्सूल जो होती है वो आपकी स्किन की इलास्टिसिटी को बढ़ा देती है, ठीक है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा स्ट्रेच नहीं हो पाती ना, क्योंकि आपकी एज बढ़ रही है, तो आपकी जो स्किन होती है उसकी लॉन्जिविटी यानी कि उसकी जो लाइफ होती है उसको बढ़ाने के लिए ये बहुत अच्छा है। क्योंकि आप मुझसे अक्सर ये भी पूछते हैं कि हमारी एजिंग हो रही है तो उसके लिए क्या लगाएं, उसके लिए आप इसको लगाएं, ठीक है। तो आप विटामिन ई की कैप्सूल इसके अंदर डालिए, अच्छे से इसे मिला लीजिए और हो सके तो किसी कंटेनर में आप इसको डाल सकते हैं। उसके बाद आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप चाहें तो आप अपने माउथ के अराउंड ही इसे हल्का हल्का सा मसाज करें। इसे जब आप अपने पूरे चेहरे पे मसाज करते हैं तो आपकी स्किन की लॉन्जेविटी बढ़ती है, आपकी स्किन की इलास्टिसिटी बढ़ती है, आपकी स्किन बहुत ढीली पड़ जाती है ना, और आप बोलते हैं कि स्किन बिल्कुल जवान नहीं दिखती है, तो तब भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, जिससे कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा टाइट होगी। और टाइट स्किन होती है तो ही आपकी स्किन में वो जो ढीली स्किन पड़ जाती है ना वो कम दिखती है, राइट। आपकी स्किन जब टाइट होती है तभी वो प्लम्प भी होती है। तो इसलिए आप अपनी स्किन पे इसे अच्छे से अप्लाई कर लीजिए और अप्लाई करके आप इसे ऐसे ही रहन देंगे। आप बोलते हैं कि ये वाला स्किन केयर रूटीन, जो pigmentation स्किन केयर रूटीन है वो कब किया जाए। अगर आप ऑफिस जाते हैं तो डेफिनेटली नाइट आवर्स में आप इसे कीजिए, लेकिन अगर आप घर पे रहते हैं, आप एक यू नो हाउस वाइफ हैं कह सकते हैं, तो तब आपको जब समय मिलता है तब आप इसे अपने लिए अप्लाई कर सकती हैं, राइट। सो आई होप कि आपको आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल लगी है और आप भी ये वाला दो स्टेप का रूटीन अपने लिए करेंगे। Pigmentation रूटीन था आप सभी के लिए और इसे अगर आप करते हैं तो आप अपनी pigmentation को काफ़ी हद तक रिड्यूस कर पाएंगे। और आपने अपनी नींद पूरी लेनी है और अपनी जो पूरी यू नो लाइफस्टाइल की जो हैबिट्स होती हैं उनको भी ठीक से रखना है, तभी आपकी जो स्किन है और भी अच्छी होगी। सो, मिलती हूँ आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye guys.